आग लगने से घर में रखा समान जल कर हुआ बर्बाद पलामो जिलावेरो लफ कुशुमार सिंग की रिपोर्ट पलामो चैनपुर प्रखन के कल्यानपुर निवासी मुंची चौतरी का घर बीती रात आग से चल गया जिससे उसके घर में रखे खानी पीनी के समान, कपड़े, बर्तन वगयरे सब चल कर बरबाद हो चुके हैं ग्रामीनों के काफी मदद के बाद छपपर काट कर आग बुझाने का काम किया गया जैसे ही नगर निगम के मेर अरुना शंकर को सुझना प्राप्त हुई उन्होंने तुरंत मुंची चौदरी के घर पर बर्तन, कपड़े व नगत राशी अपने हाथों से ज़्जा कर उनके घर पर पहुँचाया साथ ही साथ अरुना शंकर ने कहा कि बहुत जल्द सरकारी आवास की सुविदा भी दी जाएगी तब तक घर में खाना वागैरा की किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो उसके लिए उन्होंने आर्थिक सयोब भी किया इस मौके पर सांसत प्रधनी दीभोला पांडे, वाट पार्षत, चंचला देवी, उस्ताद खान, कृष्णा अगरवाल, सुनील गुपता, सहित, सभी लोगुन गरीब परिवार को हर संभव मदद दिलाने का भरोसत दिलाएग